हेलो बच्चों, कैसे हाल चाल है बेटा? तो बच्चों हम लोग convergence of infinite series के अगले वीडियो पर बेटा आ गए हैं और इस वीडियो में हम लोग logarithmic series और exponential series का बेटा कन्वर्जेंस चेक करेंगे। इसके बेटा बहुत से वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, सारे वीडियो बेटा playlist में दिए गए हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक है, उस पर जाकर आप सारे वीडियो मस्त होकर के पढ़ सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो सब कुछ समझ में आएगा। चलिए बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं convergence of logarithmic series को कैसे हम लोग चेक करेंगे। देखो बच्चों क्या होता है, जो हमारी logarithmic series होती है, जब हम log of one plus x का एक्सपेंशन पढ़ते हैं बेस ई का, तो ये सीरीज बच्चों इनफाइनाइट तक जाती है और जो भी सीरीज इनफाइनाइट तक जाती है प्लस माइनस प्लस माइनस करके होता है, उसका हम लोग कन्वर्जेंस चेक कर सकते हैं। ठीक है, देखो अब कन्वर्जेंस चेक कैसे करेंगे। देखो सबसे पहले यू एन निकालें। यू एन क्या होगा, देखो माइनस वन की power n minus one, x की पावर एन अपॉन एन। देखो एन को वन रखेंगे तो माइनस वन की पावर जीरो है ना, एक्स की power one upon one, n को टू रखेंगे तो माइनस वन की पावर वन तो एक्स स्क्वायर बाई टू ये आएगा। देखो यहाँ पर सारे टर्म मिलेंगे। तो यू एन प्लस वन क्या हुआ, ये हुआ माइनस वन की पावर एन एक्स की power n plus one upon n plus one. देखो यहाँ पर ये हो गया। देखो एक्चुअली एक्स जो हमारे सारे टेस्ट हैं, डी एलेम्बर्ट टेस्ट वगैरह जो भी हैं, जैसा कि मैंने आपको बाइनोमियल सीरीज के भी कन्वर्जेंस में मैंने बताया था आपको, जो डी एलेम्बर्ट टेस्ट भी बेटा होता है उसमें एक्स को पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव टर्म की सीरीज होनी चाहिए। तो इसलिए पॉजिटिव नेगेटिव के चक्कर से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस चेक कर लेते हैं, है ना। तो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस चेक करने में क्या होता है कि हम लोग actually sigma mod of U N को चेक कर लेते हैं। इससे क्या होता है, सारे टर्म पॉजिटिव हो जाते हैं, मतलब अगर एक्स नेगेटिव भी हुआ तब भी सारे टर्म इस सीरीज के क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे, इसलिए ऐसा करते हैं। देखो अच्छा, अब एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस चेक कर रहे हैं तो हम यू एन को मॉड यू एन लेंगे, इसको mod u n plus one लेंगे। जब इसको मॉड लेंगे तो ये माइनस वन का टर्म खत्म हो जाएगा, क्योंकि एन इवन हो या ऑड हो सबकी वैल्यू प्लस ही रहेगी। यहाँ पर भी जब हम इसका मॉड लेंगे तो ये टर्म खत्म हो जाएगा, तो x की power n plus one upon n plus one होगा। अब देखो हम क्या करेंगे, limit n tending to infinity लेंगे, mod of u n upon u n plus one लेंगे हम लोग, तो क्या होगा, limit n tending to infinity होगा, mod of u n upon u n plus one करेंगे तो क्या होगा, ये बचेगा n plus one upon n into x. यहाँ पर बच्चों देखो ये बचेगा।
है ना। यू एन को इससे डिवाइड करेंगे तो ये एन प्लस वन ऊपर जाएगा और ये वन अपॉन एक्स बच जाएगा। देखो इन्फिनिटी पर इसकी limit क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, तो वन अपॉन मॉड एक्स यहाँ पर बच जाएगा। अब फिर वही चीज़ है क्या कि अगर one upon mod x greater than one हुआ तो सीरीज़ क्या होगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी, यानी कि one greater than mod x हुआ, यानी कि mod x less than one हुआ, यानी कि एक्स माइनस वन से वन तक हुआ, तो सीरीज़ क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी। ठीक, दूसरा केस देखो, वन अपॉन मॉड एक्स अगर हम लेस देन वन लेंगे, या ऐसा कह दो कि one less than mod x, यानी कि mod x greater than one पर सीरीज क्या हो जाएगी, डाइवर्जेंट हो जाएगी। ठीक है, तीसरा केस देखो, अगर हम one upon mod x equal to one लेते हैं तो टेस्ट फेल होगा। अब ऐसे केस में क्या करेंगे, ये mod x equal to one हो गया, यानी एक्स बराबर प्लस माइनस वन हो गया। देखो अब हम क्या करेंगे, जैसे कि मान लो अगर हम एक्स को वन लेते हैं, है ना, तो इसको देखो अलग से डील करना पड़ेगा। अगर हम x इक्वल टू वन लेते हैं तो x इक्वल टू वन पर देखो जो हमारा एक्सपेंशन है वो ये था, ये एक्सपेंशन था इसका, क्योंकि हमें एक्सपेंशन से ही मतलब है। x इक्वल टू वन पर देखो ये एक्सपेंशन ऐसे हो जाएगा। अच्छा, अब देखो ये जो एक्सपेंशन है ये क्या बन गया, ये positive negative positive negative alternate series बन गया, और यहाँ पर हर टर्म पिछले टर्म से लेस है, मतलब जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं टर्म की वैल्यू कम होती जा रही है, क्योंकि अल्टरनेट सीरीज की कंडीशन थी, है ना। और ध्यान दो, जो हमारा यू एन है ये है माइनस वन की पावर एन बाई एन, तो जब हम इसकी limit निकालेंगे इन्फिनिटी पर तो ये limit क्या हो जाएगी बच्चों, ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि वन अपॉन एन है भाई, ये वैल्यू या तो माइनस वन होगी या प्लस वन होगी, लेकिन नीचे इन्फिनिटी तो वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो अल्टरनेट सीरीज की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, इसका मतलब x बराबर वन पर ये सीरीज क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी, मतलब x बराबर वन पर हमारी लॉग सीरीज क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी। तीसरा केस देखो, अगर हम लें x को माइनस वन लें, है ना, क्योंकि देखो यहाँ पर दो केसेस आए थे, प्लस वन और माइनस वन, तो वन के लिए कन्वर्जेंट हो गई। माइनस वन के लिए देखो क्या होगी, जो हमारी सीरीज होगी, देखो अगर हम x को माइनस वन यहाँ पर लेते हैं तो माइनस वन लेने पर बच्चों क्या होगा, ये हमारी सीरीज थी x minus x square by two plus x cube by three minus x की पावर फोर बाई फोर। अगर हम x को माइनस वन रखेंगे तो क्या होगा, minus one minus one by two minus one by three minus one by four. देखो यहाँ से माइनस वन को कॉमन ले लें, one plus one by two, one by three, one by four. देखो ये सीरीज क्या हो गई, ये वही हो गई सिग्मा वन अपॉन एन की पावर पी, और पी क्या हो गया यहाँ पर वन हो गया, क्योंकि पी को अगर हम वन लेंगे तो सिग्मा वन अपॉन एन यानी one upon one plus one upon two plus one upon three ऐसे बनेगी। तो p इक्वल टू वन लेने पर जो हमारी ये सीरीज होती है ये क्या होती है, डाइवर्जेंट हो जाती है।
तो इसका मतलब x बराबर माइनस वन पर भी सीरीज डाइवर्जेंट है और mod x greater than one पर भी सीरीज डाइवर्जेंट है, इस पर कन्वर्जेंट है और x इक्वल टू वन पर। मतलब कुल मिला के x की वैल्यू अगर मैं माइनस वन से वन तक लेता हूं तो इस पर हमारी जो लॉग सीरीज है ये कन्वर्जेंट हो जाएगी। मतलब लॉग सीरीज के कन्वर्जेंट होने की कंडीशन क्या हो गई, x हो गया माइनस वन से लेकर के वन तक, वन पर इक्वल है, माइनस वन पर नहीं, ध्यान देना है ना। तो माइनस वन और वन के बीच में अगर x है और वन पर इक्वल है तो लॉग सीरीज हमारी कन्वर्जेंट होगी। मतलब तभी हम लॉग सीरीज को लिख सकते हैं। कन्वर्जेंट का मतलब हुआ आप सीरीज को तभी लिख सकते हैं जब x ऐसा हो। अगर x, जैसे कि मान लीजिए अगर x की वैल्यू आप टू ले लें तो आप सीरीज को नहीं लिख सकते, उसमें गलती हो जाएगी। अगर आप x को वन से बड़ा कुछ भी ले लें, अगर आप x को थ्री ले लें तब भी आप सीरीज नहीं लिख सकते, उसमें गलती हो जाएगी। आप सीरीज को तभी लिख सकते हैं जब x की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में है। हाँ, वन के इक्वल भी हो सकती है, ये बात समझे ना। तो ये बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, है ना। तो लॉग सीरीज के कन्वर्जेंट की कंडीशन देखो ये आ गई। अच्छा, इसी प्रकार हम देखो आगे पढ़ें और exponential series का भी हम लोग बच्चों कन्वर्जेंस इसी वीडियो में चेक कर लें। exponential series भी हम लोग जानते हैं। तो exponential series में देखो बच्चों क्या होता है, exponential series में क्या होता है, है ना। exponential series मैं जब से कॉपी पेन पर पढ़ा रहा हूँ आप लोग गाने वाने सुन नहीं पा रहे हैं, क्योंकि इसमें उसमें तो मिटाते हैं मिटाते मिटाते हैं गाने गा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या गाने गाएंगे तो आप लोग सोच रहे होंगे सर गाना नहीं गा रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, पढ़ाई हो रही है। देखो ई की पावर एक्स का ये एक्सपेंशन अपना होता है, ठीक है। ये एक्सपेंशन क्या होता है, ई की पावर एक्स का होता है, ठीक है। अप टू इन्फिनिटी तक ये जाता है, क्योंकि हम किसी भी सीरीज का कन्वर्जेंस तभी चेक करते हैं जब वो सीरीज इन्फिनिटी तक जाए। देखो इसमें यू एन निकालेंगे तो क्या होगा, x की power n minus one upon n minus one का फैक्टोरियल होगा। देखो n को वन रखोगे, x की power zero upon zero first term मिलेगा, n को टू रखोगे सेकंड टर्म मिलेगा, n को थ्री रखोगे थर्ड टर्म मिलेगा। अच्छा, यू एन प्लस वन क्या हो गया, x की power n upon n factorial. देखो यहाँ पर भी हम x के पॉजिटिव नेगेटिव से बचने के लिए क्या करेंगे, अब्सोल्यूट कन्वर्जेंस चेक करेंगे। तो अब्सोल्यूट कन्वर्जेंस में क्या होगा, n tending to infinity mod of u n करेंगे और mod of u n plus one करेंगे। तो इसमें देखो क्या होगा, limit n tending to infinity ऐसे देखो होगा यू एन।